Hello guys, welcome back to TellyWood Replay. और इस वीडियो में बात करने जा रहे हैं star plus के सीरियल deewaniyat के बारे में। Kritika Singh यादव, नवनीत मलिक, विजेंद्र कुमेरिया का जो सीरियल है स्टार्ट हुए इसको काफ़ी दिन अब ऑलरेडी हो चुके हैं। इसकी जो पहले हफ्ते की परफॉर्मेंस है, पहले हफ्ते का रिपोर्ट कार्ड इसका सामने आ गया है एंड पहले हफ्ते में शो लेकर आया है 0.6 की टीआरपी रेटिंग। तो वह शो की टीआरपी ये जो आई है छः बजे के टाइम स्लॉट के हिसाब से आई है। छः बजे के टाइम स्लॉट पे ऑफकोर्स जो फैंस भी हैं और जो शो के लिए वेट भी कर रहे थे और ये जो तीनों लीड्स के फैंस हैं वो भी एक्सपेक्ट नहीं कर रहे थे कि बहुत ज़्यादा टीआरपी आएगी। यानी कि हर किसी ने सोचा ही हुआ था कि लो टीआरपी ही आएगी, because यहाँ पर जो टाइम स्लॉट शो को दी गई है वो इतनी ज़्यादा बुरी टाइम स्लॉट है, पूरी तरह से डेड टाइम स्लॉट है। छः बजे की टाइमिंग पे टीआरपी लाना बहुत ही ज़्यादा मुश्किल है star plus पे। एक बार तो कलर्स पे शो फिर भी थोड़ी इससे बेटर टीआरपी लेकर आ सकता है, लेकिन star plus पे छः बजे की टाइम स्लॉट पे कोई भी शो का अच्छा परफॉर्म करना बहुत ज़्यादा मुश्किल है। एंड कलर्स के अलावा बाकी भी किसी भी चैनल पे छः बजे के टाइम स्लॉट पे कोई भी सीरियल नहीं चलेगा। तो गाइस यहाँ पर आने को टीआरपी और भी ज़्यादा बुरी आ सकती थी, 0.3 तक जा सकता था या फिर 0.4 तक जा सकता था, लेकिन शो की टीआरपी स्टिल 0.6 आई है। तो अपनी तरफ से शो को जितना रिस्पांस मिल सकता है पब्लिक की तरफ से वो मिल रहा है। शो के प्रोमोज वगैरह काफ़ी अच्छे थे एंड बढ़िया तरीके से इन्होंने बनाए थे, लेकिन जो मार्केटिंग है शो की वो भी काफ़ी लास्ट मोमेंट पे इन्होंने स्टार्ट करी थी। लेकिन मार्केटिंग अगर पहले भी स्टार्ट कर देते तो भी इसका यही हाल होना था छः बजे के टाइम स्लॉट पे, और क्या ही होना था star plus पे। तो वैसे यहाँ पर टीआरपी रेटिंग इसकी अच्छी नहीं आई है, एज हमने पहले ही एक्सपेक्ट कर लिया था एंड पहले ही हमने अंदाज़ा लगा लिया था, तो इसमें कोई भी डाउट तो नहीं है। इसकी पहले हफ्ते की परफॉर्मेंस जो है ऐसे ही आनी थी। बाकी देखते हैं आने वाले हफ्तों में इसकी टीआरपी और ऊपर जाएगी या फिर नीचे आएगी, क्या 0.6 से ऊपर जा सकती है, वो काफ़ी ज़्यादा एक अनएक्सपेक्टेड सिनेरियो होगा, लेकिन आने वाले टाइम में कुछ भी बदल सकता है। तो देखते हैं, कमेंट्स में बताइएगा deewaniyat serial आपको कैसा लगा। ज़्यादातर अच्छा रिस्पॉन्स ही मिल रहा है शो को। आने वाले दिनों में और सारे अपडेट्स टीआरपी के पाने के लिए हमें कर लीजिए सब्सक्राइब एंड बेल आइकन दबाना बिल्कुल भी ना भूलिएगा। फिलहाल के वीडियो में इतना ही, हम मिलते हैं अगले वीडियो में। अभी के लिए चलता हूँ, गुड बाय।